दोस्तों, मौसम बदलने के साथ कुछ लोगों में घुटने के दर्द की परेशानी बढ़ने लगती है। ज़्यादातर लोग ऐसे में कई प्रकार के आयनमेंट्स का इस्तेमाल करते हैं या लहसुन वाले तेल से घुटने की मालिश करते हैं। वहीं अगर घुटने का दर्द ज़्यादा दिन तक रह जाए तो डॉक्टर ज्वाइंट बदलने की सलाह देते हैं, जो कि बहुत दर्दनाक होता है। पर ज्वाइंट को बदलवाने के बाद कुछ लोगों की परेशानी और बढ़ सकती है, जिससे उन्हें जीवन भर उठने बैठने में मुश्किल हो सकती है। साथ ही चलने फिरने में भी शिकायत रहने लगती है, जिसके कारण शरीर की बाकी लाइफ स्टाइल से जुड़ी बीमारियाँ बढ़ने लगती हैं। ऐसे में आप अपने पुराने से पुराने घुटने के दर्द के लिए एक आयुर्वेदिक काढ़ा का सेवन कर सकते हैं। दरअसल आयुर्वेद में घुटने के दर्द के लिए हर सिंगार के फूल से बने काढ़े को रामबाण माना गया है। इस काढ़ा का दिन में दो बार एक एक कप पानी में 40 से 45 दिन तक सेवन करने से आपको घुटने के दर्द से छुटकारा मिल सकता है। आइए हम आपको बताते हैं कि हर सिंगार के फूल और पत्तों से काढ़ा कैसे बनाते हैं। हर सिंगार का काढ़ा बनाने के लिए जो सामग्री आपको चाहिए उसमें 100 ग्राम हर सिंगार के फूल और पत्ते, उसके साथ ही 4 ग्राम चूना जो पान में लगाया जाता है यानी खाया जाता है, उसके अलावा एक लीटर पानी, थोड़ा नींबू का रस और गुड़ या शहद। काढ़े में केवल इन्हीं चीजों की जरूरत पड़ती है। तो जान लेते हैं काढ़ा बनाने की विधि। हर सिंगार के फूल और पत्तों को लेकर उसे धोकर सुखा लें, फिर इन्हें ओखली में अच्छे से कूटें। इन दोनों को कूटने के बाद इसे एक बार फिर से धूप में सुखा लें ताकि आप इसे कुछ दिनों के लिए रख सकें। इसके बाद जब भी आप काढ़ा बनाना चाहें इस पाउडर को लेकर गर्म पानी में डालकर उबाल लें। ध्यान रखें कि पानी लगभग एक लीटर के करीब हो और पाउडर को उसमें डालकर हल्की आंच में पकाएं। जब आपको लगे कि यह घटकर दो कप जितना बन गया है तो आंच से उतार दें। फिर इसे छानकर इसका काढ़ा निकाल लें। फिर थोड़ा सा चूना, कुछ बूंद नींबू का रस और मिठास के लिए शहद या गुड़ का अच्छे से प्रयोग करके इसे घोलकर गर्म गर्म पिएं। तो दोस्तों, आपने जाना कि यह बनाना बहुत ही आसान है। इसके अलावा हर सिंगार के काढ़े का बीमारियों में क्या-क्या फायदा होता है इसके बारे में भी थोड़ा जान लेते हैं। यह गठिया के रोगों के लिए बहुत ही कारगर दवाई है। हर सिंगार के काढ़े को ठंडा करके प्रतिदिन सुबह खाली पेट पिएं। नियमित रूप से इसका सेवन वर्षों पुराना गठिया के दर्द से भी निश्चित रूप से लाभ देता है। इसके अलावा अगर आपका बाल झड़ रहा है या फिर गंजापन आ रहा है तो इस काढ़े को गाढ़ा करके 30 मिनट तक गंजे सिर पर लगाएं। इस प्रयोग को लगातार 21 दिन तक करने से गंजेपन में फायदा मिलता है। इसके अलावा मलेरिया, डेंगू, चिकनगुनिया में भी हर सिंगार के फूल और पत्तियों से बना काढ़ा बेहद लाभप्रद होता है। डेंगू से लेकर मलेरिया या फिर चिकनगुनिया तक हर तरह के बुखार को खत्म करने की क्षमता इसमें होती है। जिन रोगियों को अस्थमा यानी सांस संबंधी रोगों में हर सिंगार की छाल का चूर्ण बनाकर पान के पत्ते में डालकर खाने से लाभ होता है। इसका प्रयोग सुबह और शाम किया जा सकता है। अस्थमा की खांसी में आधा चम्मच हर सिंगार काढ़ा काफी फायदेमंद हो सकता है। इस प्रयोग को दिन में दो बार करना चाहिए। इसके अलावा हर सिंगार का काढ़ा पेट के कीड़े मारने के लिए एक रामबाण दवाई है।
सुबह, दोपहर व शाम को गाढ़ा करके एक चम्मच लेने से पेट के कीड़े समाप्त हो जाते हैं। इस प्रयोग को कम से कम तीन दिन तक करना चाहिए। इससे पेट के कीड़े मर जाते हैं और पेट स्वस्थ रहता है। दोस्तों, Harsingar का काढ़ा फायदेमंद तो है ही, इसके साथ ही कुछ सावधानियां भी हमें रखनी पड़ती है। जैसे Harsingar का काढ़ा खाना खाने से कम से कम 30 से 40 मिनट पहले पिएं, नहीं तो आपकी पाचन से जुड़ी समस्या बढ़ सकती है और यह फायदे की जगह नुकसान कर सकता है। तो इस बात का विशेष ख्याल रखें कि खाना खाने से 30 से 40 मिनट पहले ही Harsingar का काढ़ा पिएं। दोस्तों, यह वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट करके जरूर बताएं। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें। साथ ही अगर हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। चलिए फिर मिलते हैं अगले नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।